मर जाते हैं मिट जाते हैं पर जहन्डा नहीं जुकाते हैं अरे लाल हे मा का लाल रक्त में प्रेम स्वदेश समाया है अरे लडेंगे जब तक चली सांस सवगंध हिंद का खाया है अरे देश के काम न आये जो अईसी धिकार जवानी को मोम बनेगा पत्थर भी सुनकर इस करुण कहानी को यह जो कहानी इस कभिता के माध्यम से एक छोटी सी कहानी इसमें है अगर आप लोग इस कहानी को सुनेंगे ध्यान से इस कहानी पर गवर करेंगे तो हमें आसा नहीं पूरा बिश्वास है कि आपका भी दिल पसीच जाएगा पत्थर का भी दिल पिघल कर पानी हो जाएगा तो यहीं से कहानी की शुरुगात होती है इस कभिता में क्या है देखते हैं अरे है कहानी उनकी जो सिर में बाद कफन को जाते हैं मर जाते हैं मिट जाते हैं पर जणडा नहीं जुकाते हैं एक फ़ोजी की कहानी है जो अपने परिवार को अपने मा को अपनी पतनी को अपने बच्चे को छोड़ करके चले जाते हैं भारत मा की शेवा के लिए लड़ाई के लिए बार्डर पर चले जाते हैं ऐसे जवान अपने परिवार को छोड़ करके तो उनकी ही कहानी है तो चलते हैं देखते हैं आगे क्या होता है जाता है समझा कर अपनी बूढ़ी मा को बात यही एक फोजी है जो अपनी बूढ़ी मा को एक बात कहता है कि मा मैं इस बार तो जा रहा हूँ लेकिन अब आऊंगा रक्षा बंधन के समय पर आऊंगा बहन से राखी भी बनवाऊंगा और आपकी आँखों का इलाज भी कराऊंगा आप्रेशन आँख का आप्रेशन भी कराऊंगा मा यही कहकर फोजी चल देता है घर को छोड़ करके भारत मा की रक्षा के लिए चल देता है अरे जाता है समझा कर अपनी बुड़ी मा को बात यही रक्षा बंधन पर आऊंगा तब होगा तेरा इलाज कहीं बहना बांधेगी राखी अरे बहना बांधेगी राखी जब रक्षा बंधन पर आऊंगा कुछ दूंगा मैं उसके बदले राखी रहकर बंधवाऊंगा यही बात अपनी मा से भाउजी कहकर चला जाता है आगे क्या होता है देखते हैं अरे देकर बिश्वास बिवस होकर परिवार से अपने जाते हैं मर जाते हैं मिट जाते हैं पर जहंडा नहीं जुकाते हैं मर जाते हैं मिट जाते हैं पर जहन्डा नहीं जुगाते हैं यही बात कहकर चला जाता है विवस है वो क्या करे वहां भारत मा की भी रक्षा करनी है और यहां परिवार भी है लेकिन परिवार को छोड़ करके जाता है आगे क्या होता है देखते हैं अरे, शीमा पर बीर पहुँच करके शेवा में माके ख़डा हुआ दुसमन को मैं तो मारूंगा है जिद पर अपने अडा हुआ यही कहानी है जवान की देश के लिए मरता जो देश भक्त है देश भक्ती का खून रगों में बहता जो पत्नी परिवार जुदा रहकर दिल में ही स्वप्न सजाते हैं मर जाते हैं, मिट जाते हैं, पर जहंडा नहीं जुकाते हैं राखी भी नजदीक आ गई, बहना बड़ी प्रतिक्छा में अब राखी भी राखी का भी त्योहार आ गया है, समय आ गया है और भाई अब आएगा घर पे, राखी बंधवाएगा और मा का इलाज भी कराएगा तो देखते हैं क्या होता है अरे राखी भी नजदीक आ गई, बहना बड़ी प्रतिक्छा में कहां ठिकाना खुसियों का, जाने क्या क्या है इक्छा में मिली खबर अस्तब्ध हो गई, दिल पर दुख परवत तूट गया हे भागी बिधाता, कहां है तू, फूटा भी किस्मत फूट गया क्या होता है आगे देखते हैं, इस कभिता में आगे क्या होता है देखते हैं, अरे ध्वनी पड़ी कंड में करकस ध्वनी पड़ी कंड में, कंड, कान में एक ध्वनी पड़ती है एक आवाज सुनाई देती है, दूर से कुछ लोग आ रहे हैं नारा जैसा लगाते हुए आ रहे हैं, घर से कुछ ही दूर और बहान उसको सुनती है अरे ध्वन पड़ी करण में करकस नारा लोग लगाते जाते हैं मर जाते हैं, मिट जाते हैं पर जंडा नहीं जुकाते हैं पर जंडा नहीं जुकाते हैं आगे क्या होता है देखते हैं वो नारा लगाते हुए आ रहे हैं उसमें कई सारे फाउजी भी हैं साथ में बहुत सारे लोग आ रहे हैं क्या होता है आगे देखते हैं उसमें उसका राखी बधवाने के लिए सायद भाई भी है आ रहा है मा का इलाज भी कराना है भाई भी उसमें जरूर होगा तो क्या होता है आगे देखते हैं अरे है अंतिम मिलन कुटुम्ब जनों से है अंतिम मिलन कुटुम्ब जनों से अपनों से मिलकर खोया अब वो भाई आया भाई आया है लेकिन अपनों से अपने कुटुम्ब जनों से साइद अंतिम मिलन तो नहीं है देखते हैं क्या होता है अरे है अंतिम मिलन कुटुम्ब जनों से अपनों से मिलकर खोया अब वही भाई आ रहा है जो रात भर जाकर रात रात जाकर हम लोग यहां घर पे सो रहे हैं चैन से चैन की नीद सो रहे हैं चैन से सो रहे हैं लेकिन कैसे सो रहें, कोई वहां जाग जाग कर रात भर पहरा दे कर जाग करके जागता है, तब हम लोग यहां सोते हैं, क्या होता है देखते हैं अरे है अंतिम मिलन कुटुम्ब जनों से अपनों से मिलकर खोया अब अरे कई रात से जागा था ओ भाई जो है जो भाउजी है कई रात से जागा था अरे है अंतिम मिलन कुटुम्ब जनों से अपनों से मिलकर खोया अब कई रात से जागा था वह सदा के लिए सोया अब ओ जो भाई है जो नारा लगाते हुए सभी लोग आ रहे हैं साथ में फोजी आ रहे हैं उसमें वही फोजी है वही भाई है वही भूढ़ी मा का बेटा है जिसको गोली लग गई है अब राखी नहीं बद्धुआएगा और मा का इलाज भी नहीं कराएगा नहीं करा पाएगा क्या करे अरे है अन्तिम मिलन कुटुम जनों से अपनों से मिलकर खोया अब कई रात से जागा था वह सदा के लिए सोया अब जब इस बात को देखती है तो उस फवजी की पतनी आती है जो लोग उस सव को लेकर आये थे उनसे जाकर कुछ बात कहती है पतनी क्या कहती है यही कहती है कि साहब अरे किशी की गोदी सून हो गई यही कहती है उनसे अरे किशी की गोदी सून हो गई किशी की मगिया उजड गई अरे किसी की गोदी सून हो गई, और किसी की मगिया उजड़ गई, आपके लिए बस मरा है फोजी, मेरी तो सब कुछ बिगड़ गई, शाहब अन्तिम लाइन में कहना पड़ा, अरे यादो कृष्णा की यादों में बनयाद बहुत तड़ पाते हैं, मर जाते हैं, मिट जाते हैं, पर जंडा नहीं जुकाते हैं, जे हिंद, जे भारत